नमस्कार साथियों, साथियों आपका हमारे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है कन्यारास के जात्तकों के लिए सितंबर 2024 कैसा रहने वाला है क्या सुब है, क्या असुब है, कौन-कौन सी च्छाएं, कौन-कौन सी मनोकामनाएं आपकी इस महापूर्ण होंगी, क्या-क्या सावधानी रखनी है, कौन-स आप विशेस उपाय करना है जिससे गिरहों के अशुप प्रभाव से आप बस सकें सारी बातें इसी वीडियो में बताएंगे तो निवेदन है, विननती है, यदि अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें ज़्यादा ज़्यादा और अगर आप अपनी कुन्डली का विसलेशन मुझसे कराना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर दिया है, स्क्रीन पर भी नंबर है आप मुझे संपर कर सकते हैं, वाटसप कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं कुन्डली विसलेशन का क्या प्रोसीजर है, आपको वहाँ पर बता दिया जाएगा साथियों, सबसे पहले बात करते हैं, सितंबर महा में कौन-कौन से ग्रहे कन्यारास वालों के लिए राश परिवर्तन करने वाले हैं तो राशी का जो स्वामी है, कन्यारास का स्वामी बुद्ध है और बुद्ध चोकि ग्रहों का राजकुमार है इसलिए सितंबर का महा आपके लिए राजकुमार जैसी सांसोकत से भरा रहेगा चार सितंबर को ग्रहों के राजकुमार बुद्ध सिंग रास में प्रिवेस करना है बुद्ध का सिंग रास में प्रिवेश करने का ही मतलब है कि बार्वे भाव में ब्याई करेंगे अब बार्वे भाव में ब्याई स्थान पर विराजमान होंगे ऐसी स्थितियों में कहीं पर नोट कर लें अगर आप फॉरेंड कंट्री में है या आपका जुडा हुआ कोई बेवसाय है विदेश से सप्लाई का हो एक्सपोर्ड इंपोर्ड का हो या फिर आप बहुत दिनों से सोच रहें कि मुझे विदेश जाना है तो यह आपकी मनोकामना पूर्ण होने का योग सितंबर महा में बना हुआ है जो भी लोग विदेश यात्रक की च्छा भी तक लि सबसे बड़ी चीज यह है कि यह जो योग है चार सितंबर से लेकर सोला सितंबर तक बना हुआ है चार सितंबर से सोला सितंबर के बीच में क्या करना है और क्या नहीं करना है इस बात को विशेज ध्यान रखें सबसे बड़ी चीज यह है कि आप चार सितंबर से सोला काम हैं वह बनना सुर्व हो जाएंगे और जो कारे आप करना चाहते हैं उसमें आपको सफलताइं प्राप्त होने लगेंगी 16 सितंबर को सूर्द्यों करन्याराश में प्रिवेश करेंगे तो आपके लगन भाव पर विराजमान होंगे करन्याराश सूर्द्यों करन्याराश में प्रिवेश करना वैसे तो कोई बड़ी हानी नहीं दिखाता है लेकिन ध्यान रखें होन करते हाथ जलते कभी कभी आप भलाई करने का सोचेंगे लेकिन नुकसान उठा जाएंगे इसलिए जो आपकी आदत है भला करने की भले ही आपके साथ कितना बुरा हो जाए तो ऐसा बिल्कुल मत करें मदद करने से बचें क्योंकि अभी आपको खुद मदद की जरूरत है आप किसी की हेल्प करेंगे मदद करेंगे जो कुछ आपके पास है वो भी चला जाएगा इसलिए हेल्प उतनी करें कि आप एक दिन खुद हेल्प यानि मदद के काबिल ना हो जाएगे आप मदद के खुद काबिल हो जाएगे सेहत के मामले में विशेज ध्यान रखना पड़ेगा विशेज कर चर्म रोक से सम्मदित यानि कि सरीर पर फोड़े फुनसी खाज ये सब प्राब्लम्स आपको सामना करनी पड़ेगी इन प्राब्लम्स का सामना करना पड़ेगा सितंबर महा में वहीं ध्यान रहे 18 सितंबर को जो आप को सुख देने वाले हैं धन देने वाले हैं एश्वर देने वाले हैं शुक्र देओ वो तुना राश में प्रिवेश कर रहे हैं और आपके धन भाव पर विचरण करेंगे यानि कि धन में आपके ब्रद्धी होगी और गुरू की विशेश करपा आप पर है चुक्कि नवम भाव में विराजमान जो गुरू देओ हैं वो आपको सबसे पहले तो सारीरिक व्यादियों से बचाएंगे एक सुभाव में चेंजिंग लाएंगे अपने आप अच्छा क्या है बुरा क्या है आपको सब कुछ समझ में आने लगेगा इंसान को पहचानने की जो आप में छमताएं नहीं है उन छमताओं को गुर्द्यों बढ़ाएंगे वहीं आपके अंदर पराक्रम की भी बहुत जवरदस्त बढ़ुत्री होगी यानि की होशले आपके बुलंद होंगे सितंबर महा में कुछ नया अगर करना चाहते हैं तो जरूर करें सितंबर का महा आपको अनकूल है और निश्र मान कर चले कि सितंबर महा में किये गए कारे आपको आगे जाकर बहुत बड़ी सफलता देंगे बहुत बड़ा लाप देने वाले हैं तो सितंबर के महा में कुछ नया करने को सोच रहे हैं तो जरूर कर सकते हैं वहीं अगर सिच्छा प्रत्योगता की तयारी से जुड़े हुए हैं तो आपके जौब के नौकरी के भी योग बने हुए हैं अगर आपका कोई प्रापर्टी से रिलेटेड काम है या आप इंजिनरिंग लाइन से जुड़े हुए हैं सोसल वर्किंग से जुड़े हुए हैं सोसल मीडिया पर यानि कि विदेशों से भी आप जुड़े हुए हैं ऐसे कारियों को करके आपको सितंबर महा में जबरदस्त लाप प्राप्थ होगा किसी नवीन व्यक्ति से, किसी नए मित्र से या किसी अपने पुराने मित्र से भी आपकी मुलाकात सितंबर महा में होगी वो आपको एक तरीके से बहुत अच्छा मार्ग दर्शन करते हुए आगे ले जाएगा शीर्स तक ले जाएगा उसकी मदद से, उसके सहिभाद से, उसके सयोग से आपकी दसा और दिसा दोनों बतल सकती है बात करें राहू सक्तमभाव में आपको आलस जरूर देगा आपका आलस सी बनना आपकी सफलता में रुकावट पैदा करेगा आलस को अगर त्याग देंगे सितंबर महा में तो आपको सफल होने से कोई भी रोक नहीं पाएगा कहीं पर आप नोट कर ले मैंने हमेशा एक बात कही है अगर कन्यारास के जातक जो हैं वो अपना आलस तो हजार चोबिस में छोड़ दें सूरुदय से पहले उठना सुरू कर दें उनकी सफलता को कोई भी रोक नहीं पाएगा किसी ग्रह के अशुप प्रभाव में नहीं आएंगे सर्त यह है सूरुदय से पहले उठें और आलस को बिल्कुल छोड़ें आपके लिए आलस ही खतलनाक है क्योंकि आपका 2004 सभी ग्रहें आपके पक्ष में है रहू आपको बैभाईग जीवन हो या कोई भी कार्य आप करना जायते हैं वहाँ पर विग्न आपको जरूर तालेगा जरूर परिसान करेगा उसके बचाओं के लिए सिर्फ आलस छोड़ना है और यह बहुत छोटा सा कार्य है छोटा सा उपाए है और अगर कन्यारास है तो मैंने हर बार बोला है हर वीडियो में बोला है इस वीडियो में भी बोलूँगा कि चार मुखी रुद्राक्ष जरूर धारन करें अगर कन्यारास के जाथ तक अपने जीवन में सफलता प्राप्त करना चाहते हैं तो चार मुखी रुद्रा छेरदे तक धारन करें आपको कहीं मिल जाए तो ठीक है नहीं तो पूजा वीदी के साथ आपको आपके पते तक पहुंचा दिया जाएगा आप मुझसे कॉल कर सकते हैं संपर कर सकते हैं कुछ कुछ जानना चाहते हैं तो भी आप मुझे वाच्ट सब कर सकते हैं कॉल कर सकते हैं कुण्डली प्रोसीजर का क्या कुण्डली विसलेशन का क्या प्रोसीजर है आपको वहां पर बता दिया जाएगा वीडियो पसंद आई हो शेर जरूर करें चैनल को सब्सक्राइब के संपन रखे और स्वास्तर के